प्रेंड स्वागत हमारी यूटूब चैनल पर जैसा कि आप जानते हैं कि मैं इस्टीर स्विटेड वीडियों हमेसा बनाता हूं आपके लिए तो फिर आगे एक और न्यू वीडियो ले करके तो यहां पे एक छोटा सा को कितना वजन जाएगा आपका г्रील का गेट का तो यहां पर हमारे पास गेट का गेट को इसको हम बना रहे बढ़ियां में वजच façoC 모धork में थी सब नह Mandalini और मतलूधि में तो आप अधर बना सकते हैं तो आपको ज्यादा बढ़िया होता है तो यह जो पैप है यह रेलिंग में भी यूज होता है आपको पता होगा कि श्टील का जो सिढ़ियों में जो रेलिंग लगाए जाते हैं वो railing में भी ये 2x2 का उपर handle में यूज होता है तो इसमें भी बहुत सारा confusion होता है तो ये पैप आप handle में लगा सकते हैं मान लीजे आप glass का railing बनवा रहे हैं तो उसमें भी आप देखेंगे कि square पैप लगाए जाते हैं उपर में दो इंची का है यानि दो बाई दो का ये पूरा स्क्वर है तो चलिए अभी इसको हम लोग वजन करेंगे और देखेंगे कि ये 20 फिट की जो लंबी लेंथ है इसकी वजन कितनी होती है आपको ध्यान रखना है कि जितने भी स्टील के पैंप होते हैं वो 20 फिट लंबे आते ह है तो चलिए इसको वजन कर लेते हैं तो यहां पर मैंने काटा को ओन कर दिया है तो बहुत कोई बोलते हैं कि फेक है पर ऐसा नहीं समझेगा क्योंकि मैं जो बनाता हूं रियल बनाता हूं यहां पर तो यह जो आप देख रहे हैं काटा देख सकते अभी ओन है यह मैं इसक स्क्टेम मैं एसको वजन में चट़ा दिया है पूरा लेंद कहीं पहें भी टज नहीं यहां पे इस किलो दस किलो नौसो आया है पूरा वजन दस किलो नौसो तो एप्रॉक से गयारा kid कि आसपास तो तो आपको समझ में आ गया कि एक लेंध पूरा जो 20FIT की होती है यह गयारा किलो की आसपस आती है तो आप वजन आपको इससे कल्कुलेट हो जाएगा कि आप अगर किसी गेट में दो लेंध लगा रहे हैं कितना वजन जाएगा आपको इससे आप अनुमान लगा पाएंगे और रेलिंग में भी लगाएंगे तो आपको कोउष्ट पता हो गा कि आप किस तरह से लगाए जाएंगे. तो यहां पर आपको एक बात और benefit है कि अगर आप मान लिजे कहीं पर भी लेने जाएंगे दुकान पर आपको वजन में ही मिलेगा तो आपको इससे cost को estimate पता चल जाएगा तो चली आज के लिए इतना ही और भी size का अगर पैप देखना है देड़ बाय देड़ एक बाय एक या फिर round पैप का तो सारा वीडियो बना हुआ है तो जाके एक बर आप जरूर देख सकते हैं